Rahul Gandhi ब्रिटेन के नागरिक हैं और अपने साथ ब्रिटेन का पासपोर्ट भी रखते हैं। वे एक ब्रिटिश कंपनी के डायरेक्टर्स में से एक हैं और हाल ही में उन्होंने अपना आयकर रिटर्न भी दाखिल किया। इस मामले को लेकर Subramanian Swamy कई बार केंद्र सरकार को लिख चुके हैं। Rahul Gandhi चूंकि ब्रिटिश नागरिक हैं, इसलिए उनकी भारत की नागरिकता रद्द की जाए, क्योंकि भारत में दोहरी नागरिकता का कोई प्रावधान नहीं। केंद्र सरकार ने Subramanian Swamy की शिकायतों को लेकर जब कोई कार्रवाई नहीं की तो Subramanian Swamy मामले को लेकर हाईकोर्ट जा पहुंचे और Rahul Gandhi की भारतीय नागरिकता रद्द किए जाने की मांग की। Subramanian Swamy ने Rahul Gandhi की नागरिकता के मामले में हाईकोर्ट में अर्जी दाखिल की है। स्वामी ने पिछले सप्ताह ही आरोप लगाया था कि Rahul Gandhi के पास ब्रिटेन की नागरिकता है। अब उन्होंने अदालत का रुख किया और मांग की है कि वे केंद्र सरकार को इस मामले में एक्शन लेने को कहें। इसके अलावा कोर्ट से मांग की गई है कि वो केंद्र सरकार से मेरी शिकायत पर स्टेटस रिपोर्ट मांगें। अगस्त 2019 में Subramanian Swamy ने केंद्र सरकार को पत्र लिखा था। उन्होंने आरोप लगाया था कि Rahul Gandhi के पास ब्रिटेन की नागरिकता है और वहां का पासपोर्ट रखते हैं। उन्होंने भारतीय संविधान के अनुच्छेद 9 का उदाहरण देते हुए कहा था कि वह किसी एक देश के ही नागरिक हो सकते हैं। सिटीजनशिप एक्ट 1955 का जिक्र करते हुए स्वामी ने कहा कि उनसे भारत की नागरिकता छीन लेनी चाहिए। संविधान का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा था कि यदि कोई नागरिक दूसरे देश की सिटीजनशिप लेता है तो फिर उसे भारतीय नागरिकता का त्याग करना होगा। इस संबंध में केंद्र सरकार की ओर से Rahul Gandhi को 20 अप्रैल 2019 को एक नोटिस भेजा गया था। इस नोटिस का विषय था नागरिकता के संबंध में शिकायत। स्वामी का कहना था कि ब्रिटेन में पंजीकृत कंपनी बैकलॉप्स लिमिटेड के Rahul Gandhi निदेशकों में से एक हैं। उनका दावा था कि सालाना रिटर्न 2005 और 6 में फाइल किया गया। उसके मुताबिक Rahul Gandhi की जन्मतिथि 19 जून 1970 है। इसके अलावा उन्हें ब्रिटेन का नागरिक बताया गया है। अब स्वामी ने अदालत में कहा है कि मैंने कई बार इस शिकायत पर स्टेटस अपडेट केंद्र सरकार से पूछा, जिस पर कोई जवाब नहीं मिला। उन्होंने अब अदालत से मांग की है कि वो सरकार से इस मामले पर कार्रवाई का स्टेटस पूछें। Bureau report, news of India. Uddhav Thackeray और Sanjay Raut अब तक ये मानकर बैठे थे कि एमवीए में उनके साथ Sharad Pawar है और वे हर हाल में उनका साथ देंगे, लेकिन Sharad Pawar पर आंख मूंद कर भरोसा करने से पहले Uddhav Thackeray ये भूल गए कि सियासत में कोई न तो किसी का स्थायी दोस्त होता है और न ही दुश्मन। 2019 में बीजेपी को सत्ता से दूर रखने की Sharad Pawar की रणनीति के कारण Uddhav Thackeray को सीएम बनाया गया, लेकिन अब ऐसी कोई मजबूरी Sharad Pawar की नहीं, क्योंकि बीजेपी से Uddhav Thackeray इतनी दूर निकल गए कि अब उनकी वापसी संभव नहीं।
सीएम बनने के लिए तब Uddhav Thackeray ने क्या कुछ नहीं किया। अब Uddhav Thackeray एमवीए के फिर से सीएम फेस बनने के लिए उतावले हैं, लेकिन Sharad Pawar और Congress इसके लिए तैयार नहीं। एमवीए नेताओं की एक बैठक में सीएम फेस को लेकर Uddhav Thackeray के साथ Congress नेताओं की तीखी बहस तक हो गई। बैठक में Uddhav Thackeray ने Nana Patole से कहा कि वो बताएं कि मुख्यमंत्री पद का चेहरा कौन होगा। इस पर महाराष्ट्र में Congress चीफ Nana Patole ने यह कहा कि हमारा काम मुख्यमंत्री का चेहरा आगे करना नहीं है, महाविकास अघाड़ी के सभी नेता साथ में बैठकर इसका फैसला करेंगे। वहीं Sharad Pawar ने भी Nana Patole का मौन समर्थन किया। Uddhav Thackeray ने Sharad Pawar से भी कहा कि वो बताएं कि सीएम फेस कौन होना चाहिए। उन्होंने कहा कि वो भी Sharad Pawar के प्रस्ताव का समर्थन करेंगे। हालांकि उद्धव की इस बात का Sharad Pawar ने जवाब नहीं दिया। उन्होंने इतना जरूर कहा कि मिलकर हम लोगों को विधानसभा का चुनाव लड़ना है, सभी पार्टियों को मिलकर महाविकास अघाड़ी के प्रत्याशियों की जीत के लिए काम करना है। माना जा रहा है कि Sharad Pawar ने भी ये कहकर Nana Patole की बात का समर्थन किया है। मतलब साफ है कि चुनाव के नतीजे आने तक Congress और Sharad Pawar किसी चेहरे को आगे करने के मूड में नहीं हैं। जब एमवीए के पास सरकार बनाने लायक बहुमत होगा तो फिर सीएम के लिए नेता को चुना जाएगा। लेकिन Congress और Sharad Pawar की पार्टी कई बार इस बात को दोहरा चुकी है। लेकिन Uddhav Thackeray अभी ही सारा कुछ साफ करने के लिए उतावले हैं। Uddhav Thackeray को लगता है कि अगर उनका नाम तय नहीं किया गया तो फिर सीएम की कुर्सी उनके हाथ से खिसक जाएगी। इसलिए Uddhav Thackeray पिछले दिनों दिल्ली आकर Rahul Gandhi सहित Congress के बड़े नेताओं से मुलाकात कर चुके हैं। लेकिन तब भी सीएम फेस के तौर पर Congress ने Uddhav Thackeray को अपनी सहमति नहीं दी। बैठक में Supriya Sule ने डिप्टी सीएम अजीत पवार पर निशाना साधते हुए कहा कि लोकसभा चुनाव तक उन्होंने बहन की अहमियत नहीं समझी। कभी पंद्रह सौ रुपए में बहन का प्यार नहीं खरीदा जा सकता। उन्होंने कहा कि सभी को मिलकर जल्द से जल्द सीट शेयरिंग पर फैसला कर लेना है ताकि महाविकास अघाड़ी के प्रत्याशियों का ऐलान किया जा सके। इस बैठक में Uddhav Thackeray ने कहा कि महाविकास अघाड़ी का सीएम पद का चेहरा तय कर लें, वह भी समर्थन करेंगे। Congress और एनसीपी अपना चेहरा सुझाएं। एनसीपी के Sharad Pawar गुट के अध्यक्ष जयंत पाटिल ने कहा कि हम सब एक रहेंगे तो सरकार बनना तय है। इस बैठक में पृथ्वीराज चव्हाण, बालासाहेब थोराट, जयंत पाटिल, Sanjay Raut और Aditya Thackeray भी शामिल थे। जूनियर डॉक्टर की बर्बर हत्या के विरोध में प्रदर्शन कर रहे डॉक्टर्स पर हमले के मामले में हाईकोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेते हुए Mamta Banerjee सरकार को जमकर खरी खोटी सुनाई। हाईकोर्ट ने घटनास्थल पर निर्माण के नाम पर सबूतों को मिटाने की कोशिश के लिए भी जमकर फटकार लगाई। कोर्ट ने सवाल किया कि क्या वहां मरम्मत का कार्य इतना जरूरी था? इतना ही नहीं, कोर्ट ने RG Kar medical college अस्पताल में प्रदर्शनकारी डॉक्टर्स पर हुए हमलों को लेकर भी राज्य सरकार पर सवाल उठाए। हाईकोर्ट के सवालों पर राज्य सरकार की ओर से पेश अधिवक्ता ने कहा कि पुलिस ने उन्हें रोकने की कोशिश की थी, लेकिन 5000 से 7000 लोगों की भीड़ ने आगे बढ़ते हुए अवरोधकों को तोड़ दिया और इसमें कई पुलिस कर्मचारी भी घायल हो गए। इस पर मुख्य न्यायाधीश टी एस शिवगणनम और न्यायमूर्ति हिरणमय भट्टाचार्य की खंडपीठ ने इसे खुफिया जानकारी हासिल करने में नाकामी पुलिस की बताई। हाईकोर्ट की पीठ ने कहा कि आमतौर पर पुलिस के पास खुफिया शाखा होती है। हनुमान जयंती पर ऐसी घटना हुई, अगर 7000 लोग इकट्ठा हो जाते हैं तो ये मानना मुश्किल होता है कि राज्य पुलिस को पता नहीं था।
आप किसी भी कारण से सीआरपीसी की धारा 144 के आदेश को पारित करते हैं। पीठ ने आगे कहा कि जब इतना हंगामा हो रहा हो तो आपको पूरे इलाके की घेराबंदी कर देनी चाहिए थी। ये राज्य की मशीनरी की पूरी तरह से विफलता है। क्या इस बर्बरता को रोका जा सकता था? ये सवाल बाद में आता है। सभी सुविधाओं को तोड़ने का क्या कारण हो सकता है? हाईकोर्ट की पीठ ने कहा कि हमारे विचार से पुलिस को घटना के लिए जिम्मेदार घटनाओं का पूरा क्रम रिकॉर्ड में दर्ज करना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि अस्पताल में काम करने वाले डॉक्टर जो वर्तमान में विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, उन्हें अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने के लिए पर्याप्त सुरक्षा दी जानी चाहिए। हमने पहले भी डॉक्टर्स को मरीजों का इलाज करने के उनके दायित्व की याद दिलाई थी। न्यायमूर्ति शिवगणनम की अध्यक्षता वाली पीठ ने जूनियर डॉक्टर से रेप और हत्या वाली जगह पर मरम्मत के सवाल को लेकर राज्य सरकार को कटघरे में खड़ा किया। पीठ ने राज्य सरकार से उन आरोपों पर जवाब देने को कहा जिसमें अपराध स्थल से सबूत मिटाने के लिए नवीनीकरण का काम करने का आरोप लगाया गया। इस पर पश्चिम बंगाल की ओर से पेश वकील ने आरोपों का खंडन किया और कहा कि ये सभी आरोप घटनास्थल पर ध्वस्त किया गया, नष्ट किया गया सही नहीं है। जो विध्वंस कार्य हुआ वो पीओ के पास नहीं था। और राज्य के वकील ने कहा कि नवीनीकरण का काम डॉक्टर्स के लिए एक शौचालय के लिए किया गया था। इस पर न्यायालय ने सवाल किया कि आखिर इतनी जल्दी क्या थी? आप किसी भी जिला न्यायालय परिसर में जाइए, देखिए वहां महिलाओं के लिए कोई शौचालय है या नहीं। मैं ये जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ। पीडब्ल्यूडी ने क्या किया? हम मरीजों को दूसरे अस्पताल में शिफ्ट कर देंगे और आरजीकर अस्पताल को बंद कर देंगे, यही सबसे अच्छा होगा। राज्य की ओर से पेश महाधिवक्ता ने कहा कि अपराध स्थल के अवशेषों को सुरक्षित रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि मुद्दा पीओ का है, अभी तक पीओ पर कोई तोड़फोड़ नहीं हुई। इसके बाद पीठ ने पश्चिम बंगाल की Mamta Banerjee सरकार को घटनास्थल की तस्वीरों के साथ हलफनामा दायर करने के लिए कहा ताकि ये दिखाया जा सके कि अपराध स्थल अभी भी बरकरार है। Bureau report, news of India. Kolkata rape का मामला वक्त के साथ शांत होने के बजाय बढ़ता ही जा रहा है। हालात ये हो गए कि Mamta Banerjee की कुर्सी तक डोलने लगी, लेकिन अपराधियों को बचाने की कोशिशें तमाम तरह के विरोध प्रदर्शनों के बावजूद जारी है। कोलकाता में जब आधी रात को महिलाएं कैंडल मार्च कर रही थीं, तब कुछ गुंडों को भेजकर एक बार फिर से आरजी कॉलेज में सबूतों को मिटाने की कोशिश की गई। गुंडों का निशाना वही सेमिनार हॉल था जहां महिला डॉक्टर की रेप के बाद बर्बर तरीके से हत्या कर दी गई थी। पूरे मामले से अब ये तो साफ हो गया है कि TMC सरकार किसी को बचाने की कोशिश कर रही है। इस बीच डॉक्टर्स की संस्था federation of resident doctor association India यानी फोर्डा ने फिर से हड़ताल पर जाने का ऐलान कर दिया। ऐसे वक्त में जब छात्रों ने बांग्लादेश की सत्ता पलट दी, अमेरिका में भी छात्रों के विरोध की वजह से तीन यूनिवर्सिटीज के चांसलर्स को इस्तीफा देना पड़ा। कोलकाता की घटना को लेकर बंगाल ही नहीं बल्कि पूरे देश में कुछ वैसा ही माहौल बनता जा रहा है। ऐसे में अगर केंद्र सरकार राज्य में राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर दे तो किसी को आश्चर्य नहीं होगा। सूत्रों का कहना है कि चर्चा किए जाने के बाद सरकार एक्शन मोड में है। सूत्रों का कहना है कि कोलकाता मामले को लेकर बड़े स्तर पर मंथन किया जा रहा है।
लेकिन इन सब के बीच निर्भया मामले को जोर शोर से उठाने वाली केजरीवाल की पार्टी अब तक चुप्पी साधे बैठी है। इंडी गठबंधन के अधिकांश दल खामोश हैं। उनकी यह खामोशी उन पर भारी पड़ सकती है। इस बीच स्वाति मालीवाल ने भी Mamta Banerjee को पत्र लिखकर खूब खरी खोटी सुनाई। स्वाति मालीवाल ने Mamta Banerjee को लिखे पत्र में कहा, दीदी, क्योंकि आप देश की इकलौती महिला मुख्यमंत्री हैं, हम में से बहुत लोगों को आपसे बड़ी उम्मीदें थीं। चुनाव में बड़ी संख्या में महिला कैंडिडेट्स उतारने के लिए आपकी तारीफ की गई। कई महिला सांसद के रूप में संसद भी पहुंची। फिर भी इस मामले में आपकी सरकार के एक्शन और इस जघन्य अपराध को छिपाने को लेकर मामले में लिप्त लोगों को पुरस्कृत करने तक परेशान कर रहे। स्वाति मालीवाल ने पत्र में आगे कहा कि कोलकाता रेप केस पर आपकी पार्टी की चुप्पी से घृणित राजनीतिकरण का खुलासा हुआ। उन्होंने आगे कहा कि ये ये इंडियन डेमोक्रेसी के लिए एक डेंजरस ट्रेंड है। सेक्सुअल वायलेंस की हैंडलिंग में विफलता से जुड़े मामले पश्चिम बंगाल में पहले भी देखे गए। ये सीरियस मामलों को डील करने में आपकी विफलता दिखाता है। Mamta Banerjee को लिखे अपने पत्र में स्वाति मालीवाल आगे कहती हैं कि आज जब हमारा महान देश स्वतंत्रता दिवस मना रहा है, ये दिन हम सभी के लिए स्वतंत्रता, न्याय और समानता का प्रतीक है, लेकिन मैं खुद को निराशा की गहरी भावना से जूझता पाती हूँ। वो आगे लिखती हैं कि हम वास्तव में जश्न कैसे मना सकते हैं जब हमारे समाज का ताना बाना ही ऐसी क्रूरतापूर्ण घटनाओं से तार तार हो गया। हम अपनी आज़ादी का जश्न कैसे मना सकते हैं जब हमारे देश की महिलाएं रेप और मर्डर के डर से मुक्त नहीं हैं। ये डरावना अपराध हमारे जश्न पर एक काली छाया डालता है। अपने पत्र में स्वाति मालीवाल कहती हैं कि इस समय पूरे देश में प्रदर्शन हो रहे हैं। डॉक्टर्स और नर्स और अन्य नागरिक अपने गुस्से का इजहार कर रहे हैं। अगर सत्ता में बैठे लोग इस देश की महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा करने में कामयाब नहीं होते हैं और ऐसा करने के बजाय आरोपियों का पक्ष लेते नजर आते हैं, तो भविष्य के लिए हमारे पास क्या उम्मीदें होंगी। कोलकाता रेप मामले को लेकर पूरा देश उबल रहा है, लेकिन Mamta Banerjee के सिर पर अब तक सत्ता का नशा चढ़ा है। रेप और हत्या के दोषियों को बचाने में Mamta Banerjee अब तक जी जान से जुटी हुई हैं। इतना ही नहीं, मामले की सच्चाई को छिपा रही Mamta Banerjee ने अपनी पार्टी के नेताओं को बोलने पर भी पाबंदी लगा दी। जो Mamta का फरमान है वो जैसा कहे वैसा ही पार्टी के नेता भी बोलें। लेकिन TMC के एक बड़े नेता का जमीर RG Kar medical college अस्पताल में ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप और उसकी हत्या के बाद जाग गया। उसने सारी सच्चाई सामने खोलकर रख दी। नतीजा ये हुआ कि Mamta Banerjee ने उस नेता को पद से हटा दिया। TMC प्रवक्ता और राज्यसभा के पूर्व सदस्य शांतनु सेन ने साफ तौर पर कहा कि इस मामले में वो अपनी पार्टी का बचाव नहीं करेंगे। मेडिकल कॉलेज में गिरोह सक्रिय है, उनके इस बयान के बाद TMC ने उनको पार्टी के प्रवक्ता पद से हटा दिया। दरअसल TMC के प्रवक्ता रहे शांतनु सेन ने कहा कि इस मामले में अपनी पार्टी का बचाव नहीं करेंगे। इस RG Kar कॉलेज में पठन पाठन का काम कूड़ा बन गया है। बाकायदा एक गिरोह का इस कॉलेज को चलाया जाना, मेरी बेटी भी एक पीड़िता है क्योंकि वो इस गिरोह में शामिल नहीं हुई। राज्यसभा के पूर्व सांसद शांतनु ने आगे कहा कि अगर आप इस गिरोह को तेल नहीं लगाते तो आपको टारगेट किया जाता है और अगर आप तेल लगाते हो तो आप चाहे जो कर सकते हो। आपको किसी खास प्रोफेसर का नाम लेने की जरूरत नहीं, बल्कि अगर आप उनके गुड बुक्स में हैं तो आप परीक्षा में नकल भी कर सकते हैं, लेकिन जब आप सवाल उठाएंगे तो आपको टारगेट किया जाएगा और फिर इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने अच्छे हैं। अपनी बेटी के बारे में बात करते हुए शांतनु ने कहा कि सरस्वती पूजा के एक दिन पहले मेरी बेटी भी प्री पूजा सेलिब्रेशन के लिए कॉलेज गई थी, लेकिन क्योंकि मेरी बेटी उस गिरोह का हिस्सा नहीं थी, इस कारण उसको उसमें शामिल नहीं होने दिया गया। कोई भी उससे बात नहीं करता और ना ही उसके साथ पढ़ाई करता। सेन ने यह भी आरोप लगाया कि इस कॉलेज का स्तर गिराने के लिए पूरी तरह से पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष जिम्मेदार है और ये वही प्रिंसिपल है जिसने घटना के बाद अपनी मर्जी से इस्तीफा दिलवाया गया और फिर Mamta Banerjee ने तत्काल उसे दूसरे कॉलेज का प्रिंसिपल बना दिया, लेकिन हाईकोर्ट की सख्ती के बाद उसे लंबी छुट्टी पर भेज दिया गया। हालांकि साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मुख्यमंत्री Mamta Banerjee ने राज्य में शिक्षा का स्तर सुधारने के लिए काफी कुछ किया है, लेकिन बीते तीन साल से प्रिंसिपल की वजह से RG Kar medical college की स्थिति बहुत बुरी हो चुकी है। उसके इस बयान के बाद TMC ने शांतनु को पार्टी के प्रवक्ता पद से हटा दिया। TMC ने कहा कि शांतनु RG Kar medical college अस्पताल में एंटी सोशल एक्टिविटीज में लिप्त है। शांतनु विरोध प्रदर्शन कर से बच्चों के साथ दिखे थे और इससे पहले भी राज्यों में अस्पतालों और मेडिकल कॉलेजेस की स्थिति को लेकर अपनी ही सरकार को कटघरे में खड़ा करते रहे हैं। Bureau report, news of India.
Uddhav Thackeray Mumbai से दिल्ली तक दौड़ लगा चुके हैं, लेकिन न तो Congress और न ही Sharad Pawar ने अब तक उनकी बात मानी। Uddhav Thackeray चाहते हैं कि एमवीए उन्हें अपना सीएम फेस घोषित करे, लेकिन Rahul Gandhi और Sharad Pawar ने अब तक हरी झंडी नहीं दिखाई। Congress और Sharad Pawar के इस रवैये को देखते हुए अब Uddhav Thackeray ने उनसे एक गारंटी मांगी। गारंटी इस बात की कि अगर एमवीए सत्ता तक पहुंचती है तो सीएम Uddhav Thackeray ही होंगे। 2019 में वे मुख्यमंत्री बने थे और Congress के एनसीपी के समर्थन के साथ वे करीब ढाई साल तक सीएम रहे थे, लेकिन 2022 में एकनाथ शिंदे के पाला बदलने से तख्ता पलट हो गया और यहां तक कि पार्टी में भी बड़ी फूट पैदा हो गई। विपक्षी गठबंधन के एक नेता ने तो कह दिया कि उद्धव सेना चाहती है कि पहले ही उनके नेता के नाम पर सहमति बन जाए, इसके बाद ही सीट शेयरिंग पर बात हो। यही नहीं, उद्धव सेना सीटों में भी सबसे बड़ा शेयर चाहती है। ऐसा इसलिए कि उसे यह लगता है कि यदि Congress ज्यादा सीटों पर लड़ी और चुनाव के बाद बड़ी पार्टी बनकर उभरी तो फिर सीएम पद पर दावा ठोक सकती है। इसलिए उद्धव सेना कोई रिस्क नहीं लेना चाहती और पहले ही गारंटी मांग रही है। बीते सप्ताह Uddhav Thackeray दिल्ली आए थे। उनके साथ बेटे आदित्य और पार्टी के सीनियर नेता Sanjay Raut भी साथ थे। सोनिया गांधी, Rahul Gandhi, mallikarjunkharge से मुलाकात की थी। इसके अलावा Sharad Pawar से भी मिले थे और इस दौरान सभी नेताओं से उद्धव सेना ने एक ही मांग की थी, पहले ही सीएम पद पर फैसला कर लिया जाए। दरअसल 2019 में शिवसेना और भाजपा के बीच चुनावों के नतीजों के बाद इसी मामले पर जंग छिड़ गई थी। शिवसेना का कहना था कि भाजपा की ओर से दावा किया गया था कि चुनाव जीतने के बाद उनके नेता को ही मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। वहीं भाजपा ने ऐसे किसी पैक्ट से इनकार कर दिया था। ऐसे में 2019 से सबक लेते हुए उद्धव सेना अब कोई रिस्क नहीं लेना चाहती, लेकिन Congress पीछे हटने को तैयार नहीं। लोकसभा चुनाव में 17 सीटों पर चुनाव लड़कर Congress ने 13 सीटें जीती थीं, जबकि Uddhav Thackeray की पार्टी 21 सीटों पर चुनाव लड़ी और महज 9 सीटें जीत पाई। Sharad Pawar 10 सीटों में से 8 सीटें जीत गए। ऐसे में Congress का मानना है कि उसे जनता से सबसे ज्यादा समर्थन मिला और वो सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी, इसलिए विधानसभा चुनाव में सबसे ज्यादा सीटों पर उसे ही लड़ना चाहिए। लोकसभा चुनाव में सबसे बेहतर स्ट्राइक रेट Sharad Pawar का था, इसलिए वे भी सीटों के लिए ज्यादा दबाव बना रहे हैं। हकीकत यह है कि सीएम फेस तो दूर, एमवीए में सबसे ज्यादा विवाद सीटों के बंटवारे को लेकर होना है और इसका सबसे बड़ा, सबसे ज्यादा नुकसान Uddhav Thackeray को ही उठाना पड़ सकता है। Congress का अब तक का जो इतिहास रहा है उसके हिसाब से माना जा रहा है कि Congress आसानी से सीएम पर Uddhav Thackeray को नहीं देने वाली। एमवीए में जैसे तैसे सीटों का बंटवारा हो भी जाए तो भी Uddhav Thackeray को न तो सीएम फेस घोषित किया जाएगा और न ही सरकार बनाने की नौबत आने पर Uddhav Thackeray को सीएम का पद दिया जाएगा। लाल किले से पीएम मोदी के बिना नाम लिए महिला सुरक्षा का मुद्दा उठाते ही Mamta Banerjee मैदान में उतर आई। उन्होंने कहा कि सारा कुछ किया गया, लेकिन सत्ता हासिल करने के लिए बीजेपी और सीपीएम बांग्लादेश की तरह बंगाल में हिंसा फैलाना चाहती हैं। लेकिन कोलकाता मेडिकल कॉलेज में हुई महिला डॉक्टर की हत्या का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। वजह, मेडिकल कॉलेज में रात की ड्यूटी पर तैनात महिला डॉक्टर का रेप और हत्या के मामले में पुलिस का संदेहजनक रवैया। डॉक्टर की लाश मिलने के बाद से लेकर जांच तक पुलिस इसे दबाने में जुटी रही। केस में शुरू में ही तमाम सवाल खड़े हो रहे थे जिनके जवाब नहीं मिल रहे थे और पुलिस इन सवालों के जवाब पर लीपा पोती कर रही थी। इमरजेंसी के सेमिनार हॉल में जब डॉक्टर की लाश मिली तो वहां मौजूद हर कोई हैरान रह गया। पुलिस बुलाई गई और इसे आत्महत्या का केस बताकर रफा दफा करने का प्रयास किया गया। महिला डॉक्टर की लाश जिस तरह से सेमिनार हॉल में पड़ी थी उससे पहली ही नजर में साफ था कि उसकी रेप के बाद हत्या की गई है। इन सब के बावजूद पुलिस मामले को दबाती रही। पुलिस का रवैया देख रेजिडेंट डॉक्टर ने हंगामा शुरू कर दिया। लगभग 10 घंटे तक विवाद होता रहा। महिला डॉक्टर के पिता भी साथ आए और पुलिस की भूमिका पर भी सवाल उठाए। घंटों विवाद चलता रहा, फिर जाकर पोस्टमार्टम हुआ। जब पुलिस अपने रवैये पर चारों तरफ से घिर गई तो सुबह तक सिविल वॉलंटियर संजय रॉय को गिरफ्तार किया गया। सारा फोकस संजय रॉय था, उसे जेल भेज दिया गया। पुलिस ने दावा किया कि संजय रॉय ने अकेले ही डॉक्टर का रेप, उसके बाद उसकी हत्या कर दी। लेकिन पोस्टमार्टम की रिपोर्ट कुछ और ही बयां कर रही है। शरीर पर तमाम घाव थे, उससे साफ था कि महिला डॉक्टर के साथ बेरहमी से रेप किया गया। संजय रॉय की कदकाठी को देखकर सवाल उठा कि वो अकेले ही ये सब नहीं कर सकता।
आगे पता चला कि घटना में कम से कम तीन लोग शामिल थे। Kolkata High Court के निर्देश पर कार्रवाई करते हुए सीबीआई ने बुधवार को मुख्य आरोपी संजय रॉय को हिरासत में ले लिया। कोलकाता पुलिस से भी संभावित दस्तावेज और सबूत लिए। पुलिस ने जो सबूत सौंपे उसमें सीसीटीवी फुटेज और अपराध स्थल पर मिला एक ब्लूटूथ हेडफोन शामिल है। इस मामले में सामने आया कि एक पुलिस अधिकारी ने महिला डॉक्टर के पिता को रुपयों का ऑफर दिया था ताकि वो शांत रहें और मामले को तूल न दें। जब ये बात खुली तो एक बार फिर पुलिस घिरती नजर आई। पुलिस ने पीड़ित परिवार को चुप रहने के लिए पैसे की पेशकश करने के आरोपों पर सफाई दी। संजय रॉय कोलकाता पुलिस का सिविल पुलिस वॉलंटियर है। कई सालों से पुलिस के संरक्षण में काम कर रहा था और उसे अस्पताल नहीं, हर जगह आने जाने का एक्सेस मिला हुआ था। हर दिन रात चौकी में रहता था और गिरफ्तारी के बाद उसका आपराधिक इतिहास खुला। ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि पुलिस ने उसे इतने दिन तक संरक्षण क्यों दिया? वो पुलिस की नाक के नीचे धोखाधड़ी और अपराध को अंजाम देता रहा और पुलिस को कुछ भनक नहीं लगी। गिरफ्तारी होने तक पुलिस को उसके अपराध के बारे में एहसास भी नहीं हुआ।